हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो एटवटीफो नॉलेज ए ओफिशल यूट्व चैनल जड़ी आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब दो चैनल और हाँ बैल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलेगा जिससे हमारे लेटेस वीडिय अप्टेट आपको लगातर मिलते रहें हेलो फ्रेंड्स हमाय आपके सामने एक न्यू जॉब डिटेल लेकर कि आई सी एसाई एल ने निकाली है रिकुर्मेंट नॉटिफिकेशन जो की है आपकी आई टी असिस्टेंट के लिए इसमें जो आपकी पोस्ट निकाली कहीं है वो है 670 पोस्ट इसमें जो आपकी जॉब मिलेगी आपको वो मिलेगी वेरियस गोर्मेंट स्कूल जो की दिल्ली में है इसको कर सकते हैं आप अप्लाई ऑनलाइन जिसकी स्टार्ट डेट है 17 अपरेल 2018 और लाश्ट जो रहेगी वो रहेगी 7 मई 2018 तो जानते हैं क्या है इस नोटिफिकेशन में क्या है इसकी फुल डेटेल तो आएए शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स ICSIL की ओफिशल नोटिफिकेशन है यह जिसमें आपकी 670 जो IT असिस्टेंट के लिए जो पोस्ट निकाली गई है तो जानते हैं कि इसके डेटेल वाइस तो नेम आप दो इसके साथ दोस्तों इसमें डिजारबल है आपका experience जिसमें आपके पास 6 महीने का computer application में experience आपके पास होना चाहिए और आपको return में हिंदी और इंग्लिस लेंग्विज सा ग्यान होना चाहिए अदर requirement क्या है कि आपको typing speed आपकी अच्छी हो जिसमें 20 word per minute आपकी जो है typing skill आपकी होनी चाहिए और जो की 80% accuracy के साथ आपका हो job description क्या है कि आपको जो है अलग-अलग school में दिली में जो विभिन location पर उपलब्द हैं वहाँ पर आपको कारे करना होगा और साथ-साथ आपको MS-wide, MS-excel और internet की जानकारी भी होनी चाहिए आपको जो आप मंतली salary है वो 18,332 रुपे मिलेगी तो friends अब बात करते हैं important note के बारे में तो इसमें जो eligible candidate है जो online form आप भरेंगे तो उसमें आपकी एक application ID जनरेट होगी उसके हिसाब से shortlisted इसमें किया जाएगा आपको जो है document verification के समय original document लाने होंगे इसकी जो जो समय आपको पहले बताया apply कर सकते हैं 17 April 2018 से 7 May 2018 के बीच में जो इसकी official website है www.icsil.in पर जाकर महाँ आपको carrier option दिखेगा महाँ पर आप इसको form को fill कर सकते हैं आपको अपनी email या mobile number जो है सही डालना होगा कि आगे की जो detail है वो आपको उसी by SMS या email के थुरू बता दी जाएंगी अब बात करते हैं total fees की तो registration fees जो है इसमें 1000 रुपे non refundable fees है पर यह आपको एक साथ नहीं ही लगेगी तो दिली से बाहर आपकी job नहीं लगेगी और उसके साथ आप जब form भरेंगे तो आपके पास जो application ID जनरेट होगी तो आपको जो डूली sign जो document है आपके जिसमें आपका application form 12th की mark sheet, 12th की mark sheet, graduate degree की mark sheet, experience letter, computer diploma, pen card, अधारकार और 5 passport size photograph आपको अपने पास रखनी जब आप टाइपिंग इस test के लिए जाएंगे तो आपके जो date of birth है वो अधारकार और pen card या किसी में भी जो document आप लगा रहे हैं उनमें same होनी चाहिए mismatch नहीं होनी चाहिए और इसकी जो last date है online registration की तो 7 में 2018 है तो आपको ए form fill करना है तो उससे पहले आप ए form fill कर दें तो यह थी भरती से जोड़ी कुछ जानकारी जो मैंने आपको अच्छे लगी है वीडियो हमारी तो प्लीज लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए शेर कीजिए और हमारे ऐसे ही और वीडियो देख सकते हैं आप www.youtube.com slash A24 knowledge पे and last thanks for watching